नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 13 जुलाई 2022 के कॉम्प्रिहेंसिव News Analysis और डेली एडिटोरियल डिस्कशन में आपका स्वागत है। अलग-अलग डाइवर्स सोर्सेज की न्यूज और साथ-साथ एडिटोरियल The Hindu का मैं आपके साथ यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ। कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट हेडलाइंस है Current Affairs में, तो कॉस्मिक क्लिफ्स की इमेज खींची है NIRM कैम ने। अब ये NIR cam किसका पार्ट है, तो जेम्स वेब टेलीस्कोप का पार्ट है। इसकी साइंटिफिकनेस को कम समझते हुए NIRM cam क्या है और जेम्स वेब टेलीस्कोप क्या है, इसको हम लोग यहाँ पे समझेंगे। थोड़ा बहुत इस न्यूज के बारे में भी देखेंगे। फिर एंटी करप्शन ब्यूरो के जो हेड हैं उनके अगेंस्ट सीरियस इल्जाम लगाए कर्नाटका हाई कोर्ट के जज ने। इस बात को लेके एंटी करप्शन ब्यूरो कर्नाटका के जो चीफ हैं वो सुप्रीम कोर्ट में चले गए और बोला कि ये हाई कोर्ट मुझे जबरदस्ती बदनाम कर रहा है। इस पूरी न्यूज को समझेंगे। गोदावरी नदी में फ्लड्स आए हैं, 1.5 लाख पीपल अफेक्टेड हैं कोनासीमा डिस्ट्रिक्ट में। ओवरऑल इस न्यूज को समझने की कोशिश करेंगे। पहली ह्यूमन पेपिलोमा वायरस की वैक्सीन को अप्रूवल मिला है इंडिया के अंदर सर्वाइकल कैंसर की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, डीसीजीआई ने अप्रूवल दिया, इसको देखेंगे। फिर लोकोमोटर पायलट्स, मतलब रेलवे चलाने वाले जो आपके लोग होते हैं उनके कॉल रिकॉर्ड्स को चेक किया जाएगा, इस बात को ध्यान देने के लिए कि भाई रेल चलाते वक्त, ट्रेन चलाते वक्त कहीं ये लोग फोन वगैरह पे तो बात नहीं हो रहा है, क्योंकि बहुत सारे डिसरप्शंस और इंसिडेंट्स अभी रिसेंटली देखने को मिले। कोई मेजर इंसिडेंट नहीं हुआ है ट्रेन का, लेकिन ट्रेन को जब स्टॉप सिग्नल दिया जाता है तो ट्रेन रोके ना, ओवरऑल सिग्नल्स और वार्निंग्स को वायलेट करे, इस चीज को यहाँ पे चेक किया जा रहा है। केंद्र की सरकार के पास चाइल्ड लेबर से रिलेटेड कोई डाटा नहीं, इसको देखेंगे। गो फर्स्ट में जो टेक्नीशियंस हैं वो स्ट्राइक पे चले गए हैं, पहले इंडिगो में स्ट्राइक पे गए थे, अब गो फर्स्ट में गए, इस न्यूज को देखेंगे। 75 किलो हेरोइन मिली है गुजरात में मुंद्रा पोर्ट से, 375 करोड़ इसकी मार्केट वैल्यू है। इस पर्टिकुलर न्यूज को खंगालेंगे और देखेंगे रिसेंटली कौन-कौन से ड्रग सीजर्स हुए हैं। और श्रीलंका के एमपी को एक नया प्रेसिडेंट चुनना है। तो इतनी न्यूज मैं यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ। एडिटोरियल में मैं आपके साथ बात करूंगा एक नई एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी के बारे में। इंदिरा हिरवे जी और नेहा शाह जी ने सरकार की तरफ से एक नई एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी की गुहार की है। अभी के लिए जो 10 लाख गवर्नमेंट जॉब्स मोदी जी ने अनाउंस की है वो इनफ नहीं है, ऐसा ये बोल रही हैं। फिर अमीर बजाज और मधुमिता जी का एक आर्टिकल है म्युनिसिपल फाइनेंसेस को लेके। मैं बता रहा हूं ये काफी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। म्युनिसिपल फाइनेंसेस, म्युनिसिपैलिटी के पास पैसा कैसे आता है, ओवरऑल कैसे और आ सकता है, क्या-क्या यहाँ पे ओवरऑल म्युनिसिपैलिटी को करने की जरूरत है, इसके रिस्पेक्ट में बात करेंगे। फिर क्या कॉन्स्टिट्यूशन को क्रिटिसाइज किया जा सकता है। अभी रिसेंटली हुआ यह है कि केरला में एक मिनिस्टर को निकाल दिया गया, सस्पेंड कर दिया गया। क्यों? क्योंकि उसने कॉन्स्टिट्यूशन को भला बुरा कहा था। इसको समझेंगे। एआईएडीएमके के अंदर जो पनीर सेल्वम और एडा कट, एडापड्डी के पलानीस्वामी जी के बीच में जो लड़ाई चल रही है, इसके बारे में बात की जा रही है, इसको यहाँ पे देखेंगे।
आईटी रूल्स को चैलेंज करते हुए जो ट्विटर है वो भारत सरकार के अगेंस्ट कर्नाटका हाईकोर्ट में चला गया, इसके बारे में बात करेंगे। तो ये पाँच आर्टिकल मैं डिस्कस करने वाला हूँ। एक आर्टिकल जोकोविच ने भी रिसेंटली विंबलडन जीत लिया, इसको लेके तो टेनिस एंथुसियास्ट ने इस न्यूज को देखा होगा। और कंप्लीट जस्टिस के रिस्पेक्ट में जुडिशियल डिवाइस, तो कलिस्वरम राज जी का एक आर्टिकल छोड़ रहा हूं मैं। पाँच मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स अभी के लिए मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं। वर्ड ऑफ द डे देख लेते हैं, एसेंट्रिक मतलब क्या है? स्ट्रेंज और अनयूजुअल, मतलब थोड़ा सा अलग, आपको स्ट्रेंज लगे। जैसे कि सेंटेंस यूजेज क्या है, people said he was mad but I think was just slightly eccentric. लोगों को लग रहा है वो पागल है, बट मुझे लग रहा है कि पागल नहीं है, बट ओवरऑल उसका जो बिहेवियर है वो बाकियों से अलग, ठीक है। स्लाइटली एसेंट्रिक मतलब थोड़ा बहुत यूजुअल से अलग, तो अनयूजुअल हो गया। तो भाई यहाँ पे बात करते हैं NIRCam image of the cosmic cliffs in Carina. GS paper थी, स्पेस साइंस एंड टेक्नोलॉजी के रिस्पेक्ट में चीज इंपॉर्टेंट है। अब सबसे पहले तो आपको समझना पड़ेगा कि यार ये निरकैम क्या है। इस निरकैम को बोला जाता है नियर इंफ्रारेड कैमरा, ठीक है, नियर इंफ्रारेड कैमरा। ये जो जेम्स वेब टेलीस्कोप है, ये जो जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप, ये स्पेस टेलीस्कोप, इसका काम क्या है? टू कंडक्ट इंफ्रारेड एस्ट्रोनॉमी, ठीक है। लार्जेस्ट ऑप्टिकल टेलीस्कोप है स्पेस में। ओवरऑल इंफ्रारेड रेजोल्यूशन और सेंसिटिविटी से वो ऑब्जेक्ट्स जो हमसे बहुत दूर हैं, जिनको ठीक तरीके से देखा नहीं जा सकता, उनकी इन्वेस्टिगेशन करना फील्ड ऑफ एस्ट्रोनॉमी और कॉस्मोलॉजी के फील्ड में। फर्स्ट गैलेक्सीज को ढूंढना, पोटेंशियल हैबिटेबल एक्सोप्लैनेट्स को ढूंढना। और इस जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप को बनाने की यूएस की NASA, National Aeronautics and Space Administration plus European Space Agency और कैनेडियन स्पेस एजेंसी, इन तीनों के आप कह लो मिक्सचर से ओवरऑल ये जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप बनाया गया। तभी इसी जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप का एक प्राइमरी इमेजर है, फोटो खींचने वाला डिवाइस है, जिसको आप बोलते हो NIRCam, नियर इंफ्रारेड कैमरा। ये जो नियर इंफ्रारेड कैमरा है ना, ये 0.6 टू 5 माइक्रॉन्स की इंफ्रारेड वेवलेंथ रेंज में ऑपरेट करता है। और जो बहुत दूर स्टार्स और गैलेक्सीज हैं वो कैसे फॉर्म हुई, उन गैलेक्सीज में कितने स्टार्स हैं, मिल्की वे में, क्यूपर बेल्ट में कितने ऑब्जेक्ट्स हैं, इन सब चीजों को निरकैम अलग-अलग इक्विपमेंट से पता करता है। इसमें कोरोनोग्राफ हैं और दूसरे प्रकार के इंस्ट्रूमेंट्स हैं। तो दूर से जो लाइट आ रही है उसको ब्लॉक कर देगा और बगल से जो डिम लाइट आ रही है उनको पोटेंशियली आइडेंटिफाई करके निरकैम बताएगा कि वहां पे क्या हुआ था, पहले क्या हुआ, कैसे ये प्लैनेट्स बने, कैसे गैलेक्सी इवॉल्व हुई। ये निर का काम है, निरकैम का काम है। तो आई आई होप आपको निरकैम याद रहेगा। ये नियर इंफ्रारेड कैमरा है, एक इमेजर है जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप में। अभी इसी पर्टिकुलर निरकैम ने क्या किया है कि एक रीजन है एनजीसी 3324 कैरीना नेब्यूला में, नेब्यूला इंटरस्टेलर क्लाउड्स होते हैं, तो कैरीना के इंटरस्टेलर क्लाउड्स में एक रीजन एनजीसी की ओवरऑल एक जबरदस्त फोटो दी है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये क्लाउड्स की आपको फोटो यहाँ पे नजर आ रही है। इनको कॉस्मिक क्लिफ्स कहा जा रहा है। आप कह सकते हो कि गाइगेंटिक गैशियस कैविटी के बगल की ये फोटो है और हमसे 7600 600 लाइट ईयर्स अवे है। ओके, तो ये ओवरऑल, ये ओवरऑल जो डेंस क्लाउड्स हैं ultra violet radiation, stellar winds की वजह से बने हैं, मैसिव हॉट यंग स्टार्स इनके पास लोकेटेड हैं। तो ये इलाका कैसा दिखता है इसकी फोटो को निरकैम ने यहाँ पे रिलीज किया है, जबरदस्त रेजोल्यूशन और अनपैरेलल्ड सेंसिटिविटी के साथ। तो आसपास की गैलेक्सीज कैसे इवॉल्व हुई, ओवरऑल वहां पे स्टार फॉर्मेशन का प्रोसेस कैसे चल रहा है, इस बात को यहाँ पे निरकैम पॉइंट आउट कर रहा है। और इसीलिए यहाँ पे कॉस्मिक क्लिफ्स की फोटो रिलीज की गई है, कहां से, कैरीना नाम के नेब्यूला से। तो ये इमेज, ये न्यूज है, वो न्यूज भले आपको याद न रहे, जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप याद रखना और निरकैम याद रखना, ठीक है। फिर अगले न्यूज पे आते हैं। 1.5 lakh people affected by Godavari flood in Konaseema. GS paper 1 और 3 डिजास्टर्स जियोग्राफिकल फिनोमिना में ये न्यूज काम आएगी। तो भैया गोदावरी में फ्लड्स आए हैं और कोनासीमा डिस्ट्रिक्ट की 1015 फैमिलीज अफेक्ट हुई हैं। लगभग आप कह सकते हो कि टोटल 1.5 लाख लोग से ज्यादा इफेक्ट हुए, 1.53 लाख पीपल अफेक्ट हुए हैं गोदावरी फ्लड की वजह से। ये जो फ्लड वाटर है इसने 14.3 lakh cusec extra water sir Arthur Cotton barrage पे रिलीज कर दिया। 51 हैबिटेशंस में पानी पहुंच गया है। गोदावरी के पास जो 30 आइलैंड्स है वहां पे पानी भर गया है। एक सेकेंड फ्लड की वार्निंग इशू कर दी गई अथॉरिटीज के द्वारा। सरकार ने, आंध्र प्रदेश की सरकार ने 400 बोटें यहाँ पे चलाई हैं। इवैक्यूएशन और रिलीफ ऑपरेशन कोनासीमा डिस्ट्रिक्ट और आसपास के इलाके में चल रहे हैं। 925 स्विमर्स हैं यहाँ पे, कोई फंसा है तो उनको निकालने के लिए। 52 प्रेग्नेंट वुमेन को जो कि हाई रिस्क ग्रुप में आती हैं उनको यहाँ पे इवैक्यूएट किया गया, प्रॉपर मेडिकल फैसिलिटीज के पास पहुंचाया गया। और ओवरऑल इस इलाके में खरीफ की अच्छी खासी खेती होती है, इस खेती को भी कुछ समय के लिए रोक दिया गया क्योंकि अब लोग मरने के लिए तो थोड़ी ना वहां पे खेती करेंगे भाई, जो भी खेत वगैरह भर रहे हैं अभी के लिए भरने दो, पहले तो लोगों को इवैक्यूएट करो, जब फ्लड्स खत्म होंगे तब देखा जाएगा कि एग्रीकल्चर का कितना नुकसान हुआ। फिर इसके बगल में यानी कि कोनासीमा डिस्ट्रिक्ट के बगल में जो अलीरू सीतारामू डिस्ट्रिक्ट है वहां पे भी 12 हैबिटेशंस इफेक्ट हुई हैं। वहां पे भी लगभग 8000 लोगों में से 2647 लोगों को इवैक्यूएट किया गया। एसडीआरएफ, एनडीआरएफ के बहुत से पर्सनल्स भी यहाँ पे डिप्लॉय किए गए। गोदावरी नदी आपको यहां से बहती हुई गल्फ और सॉरी बे ऑफ बंगाल में डिस्पोज ऑफ करती नजर आ रही है अपना वाटर। अब समझते हैं पहले कुछ चीजों को। रिसेंटली दोस्तों आपने सुना होगा कि आंध्र प्रदेश में डिस्ट्रिक्ट्स का रीऑर्गेनाइजेशन किया गया है, ठीक है। पहले जितनी डिस्ट्रिक्ट्स थी उनको यहां पे बढ़ा दिया गया, तो पहले ये डिस्ट्रिक्ट आपको नजर आ रही है। ओके, अभी के लिए आंध्र प्रदेश में 26 डिस्ट्रिक्ट्स हैं, ठीक है भाई। यहां तो 26 नहीं, 26 से कम ही नजर आ रही है क्योंकि डिस्ट्रिक्ट का रीऑर्गेनाइजेशन। अब दो डिस्ट्रिक्ट पे ध्यान दीजिएगा, एक वेस्ट गोदावरी, एक ईस्ट गोदावरी। अब आपने ये मैप देखा, अब ये मैप देखो, इस पर्टिकुलर मैप में ये जो वेस्ट गोदावरी डिस्ट्रिक्ट थी इसका थोड़ा इलाका कहां चला गया, कोनासीमा डिस्ट्रिक्ट में, थोड़ा एलुरु डिस्ट्रिक्ट में, थोड़ा अलूरी सीतारामू डिस्ट्रिक्ट में। एक्चुअली एलुरु सीताराम राजू डिस्ट्रिक्ट का बहुत सा इलाका ईस्ट गोदावरी डिस्ट्रिक्ट से आया। तो पहले ये पूरी की पूरी वेस्ट गोदावरी थी, ये इधर ईस्ट गोदावरी थी। अभी ईस्ट गोदावरी में से बहुत सा इलाका निकाल लिया गया, वेस्ट गोदावरी में से बहुत सा इलाका निकाल लिया गया। अब यहां पे एक डिस्ट्रिक्ट आपको नजर आ रही है छोटी सी, जिसको आप बोलोगे कोनासीमा डिस्ट्रिक्ट, वो ये नजर आ रही है इधर। इस कोनासीमा डिस्ट्रिक्ट में थोड़ी प्रॉब्लम यहाँ पे हुई है। और अगर दोस्तों अगर आप न्यूज को रिलेट करना जानते हो तो आपको याद होगा कि इसी कोनासीमा डिस्ट्रिक्ट की रीनेमिंग को लेके क्लैशेस भी हुए थे। बाबा साहब जी के नाम पे जब ये डिस्ट्रिक्ट का नाम रखा गया था तो जो बाकी ओबीसी ग्रुप्स हैं वो एससी एसटी ग्रुप्स के अगेंस्ट लड़ने लगे थे कि ओवरऑल आप रीनेमिंग क्यों कर रहे हैं यहाँ पे इस डिस्ट्रिक्ट की। तो कोनासीमा डिस्ट्रिक्ट की रीनेमिंग को लेकर भी यहाँ पे बवाल हुआ था, मैंने इसके ऊपर एक वीडियो भी बनाई थी। तो इस प्रकार से जो भी रिसेंट हो इवेंट्स हो रहे हैं इनको अगर आप को रिलेट करोगे ना, आप बेटर अंडरस्टैंडिंग कर पाओगे किसी पर्टिकुलर टॉपिक की। बहरहाल गोदावरी नदी की बात की जाए तो ये सेकेंड लॉन्गेस्ट रिवर है गंगा के बाद इंडिया के अंदर, और थर्ड लार्जेस्ट इंडिया में पानी के कंटेक्स्ट में। 10% इंडिया का ज्योग्राफिकल इलाका ये कवर करती है। त्र्यंबकेश्वर नासिक से ये निकलती है, 1465 किलोमीटर ईस्ट में बहती है, महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा से निकलती है, फाइनली बे ऑफ बंगाल में जाके ये गिरती है। इसका जो रिवर बेसिन है उसका स्क्वायर किलोमीटर में इलाका है तीन लाख बारह हजार आठ सौ बारह square kilometre, three one two eight one two. Okay, Ganga और इंदस रिवर का ही जो ड्रेनेज बेसिन है इंडियन सबकॉन्टिनेंट में, इंडिया में नहीं, इंडियन सबकॉन्टिनेंट जिसमें पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल सब आ जाता है, तो इंडियन सबकॉन्टिनेंट में तीसरे नंबर का सबसे बड़ा ड्रेनेज बेसिन है गोदावरी का। गोदावरी से ज्यादा केवल दो का है, एक गंगा का और एक इंदस का। पेनिनसुलर इंडिया में सबसे बड़ी नदी है Godavari in terms of length, in terms of catchment area, in terms of discharge, और इसको दक्षिण गंगा कहा जाता है, साउदर्न इंडिया की गंगा इसको कहा जाता है। तो I hope clear हो गया हो ये फ्लड्स के बारे में जानकारी, और ओवरऑल ये जो नक्शा है इसको थोड़ा ध्यान से देखना दोस्तों, किस प्रकार से यहाँ पे जो पुरानी डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनको तोड़ के नई डिस्ट्रिक्ट बनाया गया। ओके, फिर centre has no idea on child labour, no new data on child labour. GS paper two issues related to children में न्यूज थोड़ी रेलेवेंट हो सकती है। तो हुआ यह है कि भाई देखिए जो national child labour project scheme है इसका काम क्या था, ये पिछले तीन डेकेड से मॉनिटर कर रही थी कि हमारे देश में कितने नंबर ऑफ चाइल्ड लेबर है, मतलब ऐसे कितने बच्चे हैं जो चाइल्ड लेबर में इन्वॉल्व हैं। अभी के लिए हुआ यह है कि parliamentary standing committee on labour, जिसको लीड कर रहे हैं बीजू जनता दल के एमपी भर्तृहरि महताब जी, इन्होंने सरकार से सवाल पूछा, लेबर मिनिस्ट्री से सवाल पूछा, एजुकेशन मिनिस्ट्री से, होम मिनिस्ट्री से सवाल पूछा कि भैया इंडिया में कितने नंबर ऑफ चाइल्ड लेबर्स हैं। तो भैया सरकार की तरफ से जवाब आया कि हमारे पास अभी के लिए डाटा नहीं है कि कितने चाइल्ड लेबर्स हैं। तो पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी ने बोला मजाक कर रहे हो क्या भाई, ये national child labour project scheme के अंदर पता तो कर रहे होगे आप, लेकिन सरकार का यह बोलना है कि नेशनल चाइल्ड लेबर स्कीम को मिला दिया गया था समग्र शिक्षा अभियान 2016 में, और उसके बाद से शायद एनसीएलपी स्कीम में बहुत फंडिंग भी नहीं गई है, इसके चलते ये स्कीम ने प्रॉपर तरीके से काम नहीं किया है और एक्चुअली में इंडिया में कितने नंबर ऑफ चाइल्ड लेबर्स हैं इनकी काउंटिंग प्रॉपर तरीके से नहीं हो पा रही है। अब इस बात को लेकर सरकार को खासा कर यहां पे क्रिटिसाइज किया जा रहा है।
जो लेटेस्ट अवेलेबल डाटा है चाइल्ड लेबर का, वो 2011 सेंसस का डाटा है, जो कि ये बोलता है कि इंडिया के अंदर एक मिलियन से ज्यादा चाइल्ड लेबर्स हैं। लेकिन ओवरऑल ऑब्वियस सी बात है, ये डाटा बहुत ज्यादा अंडर स्टेटेड है। इस समय पे actual number of child labours India में बहुत ज्यादा होंगे, तो उनको प्रॉपर तरीके से असेस करना जरूरी है। एनसीएलपी स्कीम ये असेस कर सकती थी, लेकिन इसको समग्र शिक्षा अभियान 2016 से मिला दिया गया और उसके बाद ऐसा कहा जा रहा है, एलेज किया जा रहा है कि स्कीम प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर रही है। रिसेंटली देखा जाए तो केंद्र सरकार को इस बात के लिए भी क्रिटिसाइज किया गया कि हमारे यहाँ पे माइग्रेंट वर्कर्स का डाटा नहीं। तो लेबर, चाइल्ड लेबर कितने हैं, इसके लिए स्टैंडिंग कमेटी ने 14 यूनियन मिनिस्ट्रीज और डिपार्टमेंट्स को चिट्ठी लिखी, जिसमें home ministry, women and child development ministry, labour ministry, अलग-अलग राज्य भी आते हैं। तो अलग-अलग राज्यों ने बोला है कि भाई हमारे लेवल पे जो डाटा है वो हम आपको प्रोवाइड करेंगे। लेबर मिनिस्ट्री का यह बोलना है कि भाई हमें अगले सेंसस तक रुकना पड़ेगा, मतलब जो 2021 का सेंसस अब कंडक्ट होना शुरू हुआ है, इसमें लेबर फोर्स कितनी है, चाइल्ड लेबर कितना है, इसका आइडिया हमको लग जाएगा, थोड़ा यहाँ पे रुकना पड़ेगा। ये जो एनसीएलपी के अंदर, यानी कि नेशनल चाइल्ड लेबर प्रोजेक्ट के अंदर जो पहले स्कूल वगैरह चलते थे, ये भी शायद अब नहीं चल रहे हैं। रीजन बीइंग कि एनसीएलपी के स्कूलों को चलाने के लिए फंड्स नहीं है। एजुकेशन मिनिस्ट्री के पास अभी ये कोई मैकेनिज्म नहीं है पता करने का कि कितने ऐसे बच्चे हैं जो चाइल्ड लेबर में इन्वॉल्व हैं। तो बेसिकली यहाँ पे ओवरऑल ये जो स्टैंडिंग कमेटी है ऑन लेबर, इसके जो ऑब्जर्वेशंस है वो थोड़ा एक ड्राइविंग फोर्स की तरह काम करेंगे सरकार के लिए, क्योंकि जब सरकार के ऊपर इस parliamentary standing committee on labour का प्रेशर आएगा तो ऑब्वियस सी बात है सरकार यहाँ पे एग्जैक्टली पता करने की कोशिश करेगी कि इंडिया के अंदर कितने नंबर ऑफ चाइल्ड लेबर्स हैं। और एक्चुअली में मीनेस ऑफ चाइल्ड लेबर को टैकल करने के लिए हमारे पास डाटा तो होना चाहिए, बहुत अनफॉर्चुनेट बात है डाटा नहीं है। हमारे यहाँ पे child labour prohibition regulation act 1986 है, इतना पुराना एक्ट है। एनजीओ समय समय पे ओवरऑल चाइल्ड लेबर के रिस्पेक्ट में काम करते रहते हैं, लेकिन हमारी सरकार के पास इसका डाटा नहीं है, ये गलत है, ऐसा overall parliamentary standing committee of labour के जो यहाँ पॉलिटिशियंस है वो बोल रहे हैं। वैसे चाइल्ड लेबर को रोकने के लिए बहुत से एनजीओ काम करते हैं इंडिया के अंदर, जैसे बचपन बचाओ आंदोलन, aid E at action, Childline India foundation, Prayas juvenile aid centre, save the children, SOS children villages, ये सब यहाँ पे इस पर्टिकुलर इशू को लेके बातचीत कर रहे थे। ओवरऑल एनजीओ को भी प्रॉपर तरीके से ये क्लियर नहीं है कि कितने नंबर ऑफ चिल्ड्रन इस समय पे लेबर में इन्वॉल्व है। दिल्ली, राजस्थान, पंजाब, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, आसाम, झारखंड, तमिलनाडु, ओवरऑल इन सरकारों ने अलग से एश्योरेंस दिया है कि हाँ भाई चाइल्ड लेबर के रिस्पेक्ट में हमारे पास जो भी डाटा वगैरह है, हम जो भी पॉलिसीज ले रहे हैं, एक्शंस इंप्लीमेंट कर रहे हैं, वो हम अलग से इस पर्टिकुलर कमेटी को बता देंगे। अब ओवरऑल चूंकि ये मुद्दा उठ के सामने आया है तो जल्दी ही इसका कोई ना कोई सॉल्यूशन निकाला जाएगा, जल्दी ही कितने नंबर ऑफ चाइल्ड लेबर है इसको काउंट करने के लिए कुछ ना कुछ किया जाएगा। फिर अगली news GS paper three employment inclusive growth management of social sector services के रिस्पेक्ट में इंपॉर्टेंट है।
गो फर्स्ट जो एयरलाइंस है ना, इसके टेक्नीशियंस स्ट्राइक पे चले गए। तीसरा दिन है ये मास सिक लीव का। गो फर्स्ट के जो एयरक्राफ्ट टेक्नीशियंस हैं इनके द्वारा लगभग 14 जगहों पे, 14 स्टेशंस पे गो फर्स्ट के ये टेक्नीशियन स्ट्राइक पे चले गए हैं। 110 कैबिन क्रू ने बोला कि इनकी तबीयत खराब है, हम नौकरी पे नहीं आ पाएंगे। गो फर्स्ट के टेक्नीशियंस बेंगलुरु में, पुणे में, पोर्ट ब्लेयर में, कन्नूर में, नागपुर में, चंडीगढ़, रांची, जयपुर, अहमदाबाद, गोवा, हैदराबाद, कलकत्ता, इन्होंने प्रोटेस्ट ज्वाइन किए। इनका यह बोलना है कि 90% टेक्नीशियंस गो फर्स्ट के प्रोटेस्ट पे चले गए। कलकत्ता में 50% अगर आपका हो तो प्रोटेस्ट पे चले गए। ये प्रोटेस्ट पे क्यों गए हैं, ये केबिन क्रू प्रोटेस्ट पे क्यों गए हैं? ऐसा बताया जा रहा है कि जो इनको तनख्वाहें दी जाती हैं वो बहुत कम दी जाती हैं। कई सालों से इनकी तनख्वाहों में कोई भी इजाफा नहीं हुआ है। उसके साथ साथ बहुत ही डिलेड बेसिस पे तनख्वाहें दी जा रही, कई महीनों की तनख्वाह भी इन लोगों को नहीं दी गई, बिना तनख्वाह के लोग काम कर रहे हैं। टेक्नीशियंस को वैसे भी कम तनख्वाह मिलती है। पिछले 18 महीनों से गो फर्स्ट एयरलाइन ने तनख्वाह नहीं बांटी, पहले तो ये बोला जा रहा है। जो एक टेक्नीशियन को तनख्वाह मिलती है मंथली वो है 19,403, सीनियर टेक्नीशियन को बाईस हजार अट्ठानवे, जो कि बहुत कम है। इंडिगो में भी रिसेंटली ही टेक्नीशियंस की एक ऐसी ही मास सिक लीव हुई थी। इंडिगो में भी एक टेक्नीशियन को 18 से बीस हजार रुपए प्रति महीना मिलता है और पिछले 3 से 4 सालों में ओवरऑल इनकी कोई तनख्वाह बढ़ी भी नहीं है। जब पैंडेमिक आया था तो इनकी तनख्वाह अप्रैल और मई 2020 में 5,000 से 8,000 रुपए प्रति महीना कम कर दी गई थी। जब पैंडेमिक के इंपैक्ट कम हुए, एयरलाइन ट्रैफिक बढ़ा है, तब भी तनख्वाह पुरानी जितनी रखी गई है, बढ़ाई नहीं गई है। तो ये ओवरऑल न्यूज यहाँ पे निकल के आ रही है। फिर drug controller general of India ने पहली ह्यूमन पेपिलोमा वायरस की वैक्सीन को यहाँ पे रिलीज किया। जीएस पेपर 2 हेल्थ के रिस्पेक्ट से इंपॉर्टेंट है। सर्वाइकल कैंसर आप कह सकते हो एक बहुत ही कॉमन कैंसर है वुमेन के अंदर। 15 से 44 साल की जो वुमेन है इनको सर्वाइकल कैंसर हो जाता है और अगर हो गया तो हाई डेथ रेशियो होता है यहाँ पे। Drug controller general of India ने अभी सेरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया की एक डोमेस्टिक इंडिजीनियसली डेवलप्ड वैक्सीन को अप्रूवल दिया है। इंडिया की पहली quadrivalent human papilloma virus vaccine यहाँ पे सर्वाइकल कैंसर की निकाली गई है। तो ओवरऑल ये अपने आप में बड़ी बात है कि इंडिया के अंदर एक इंडिजीनियस वैक्सीन यहाँ पे बनाई गई है, नाम है सेर्वावैक। तो ये जो सेर्वावैक नाम की वैक्सीन है ओवरऑल एक रेवोल्यूशनरी स्टेप होगी इंडियन डेमोग्राफी से सर्वाइकल कैंसर को हटाने के लिए। ओवरऑल जो सब्जेक्ट एक्सपर्ट कमेटी है ना, ठीक है ना, सब्जेक्ट एक्सपर्ट कमेटी के रिकमेंडेशन के बाद ही यहां पे डीसीजीआई का अप्रूवल निकल के आया है। सर्वाइकल कैंसर भाई होता क्या है, तो देखिए सर्विक्स का कैंसर होता है ये। ओवरऑल ह्यूमन बॉडी में यहां पे जहां पे सर्विक्स होता है यहां पे एबनॉर्मल ग्रोथ ऑफ सेल्स होती है और ये abnormal growth of cells body के दूसरे बाल मतलब पार्ट्स में भी फैल जाती है। तो इससे एक वुमेन को वेजाइनल ब्लीडिंग हो सकती है, पेल्विक पेन हो सकता है, सेक्सुअल इंटरकोर्स के दौरान दर्द हो सकता है, सेक्सुअल इंटरकोर्स के बाद थोड़ा बहुत खून निकलना, ये सब चीजें यहाँ पे हो सकती हैं। तो ये जो ह्यूमन पेपिलोमा वायरस है, 90% जो सर्वाइकल कैंसर के केसेस हैं ये एचपीवी ही करता है। एचपीवी 16 और 18 स्ट्रेन्स 50% high grade cervical pre cancer के रिस्पॉन्सिबल है।
स्मोकिंग की वजह से, वीक इम्यून सिस्टम की वजह से, सेक्स को बहुत यंग एज में शुरू करना, बहुत सारे मल्टीपल सेक्स पार्टनर्स रखना, इसके चलते एचपीवी फैल सकता है। ओवरऑल अगर आपका इम्यून सिस्टम कमजोर है तो आपको एचपीवी जल्दी इफेक्ट करेगा और सर्वाइकल कैंसर रिस्क के चांसेस बढ़ेंगे। अगर जेनेटिक फैक्टर्स हैं तो भी सर्वाइकल कैंसर आपको हो सकता है। अगर आपके बॉडी में हिस्ट्री है, मतलब आपकी फैमिली लाइन में हिस्ट्री है इस प्रकार के कैंसर्स की, तो आप ज्यादा आप कह लो वनरेबल हो जाओगे टुवर्ड्स दिस सर्विक्स कैंसर। ठीक है भाई, तो यहाँ पे जो गवर्नमेंट का एडवाइजरी पैनल है नटागी नाम का, national immunisation technical advisory group, इसने ओवरऑल ये जो ह्यूमन पेपिलोमा वायरस है इसके क्लिनिकल, इसकी वैक्सीन के क्लिनिकल ट्रायल डाटा को स्टडी किया है और इसके बेसिस पे यहाँ पे डीसीजीआई के द्वारा इसको मार्केट ऑथराइजेशन दिया जा रहा है। डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी ने भी इस पर्टिकुलर वैक्सीन के टेस्टिंग में अपना रोल प्ले किया है। हर साल दुनिया भर में एक लाख बाईस हजार आठ सौ चवालीस वुमेन डायग्नोज होती है सर्वाइकल कैंसर से और लगभग sixty seven thousand four seventy seven की मृत्यु हो जाती है। तो ओवरऑल इस प्रकार की वैक्सीन की हमें बहुत जरूरत है। Next news GS paper three, government policies and intervention. भाई रेलवे के जो लोको पायलट्स हैं, जो रेलवेज को चलाते हैं, इनके कॉल रिकॉर्ड्स को समय समय पे चेक करो, क्योंकि रेलवेज के अंदर सिग्नल पासिंग एट डेंजर के जो इंसिडेंट बढ़ते जा रहे हैं। ये क्या है एसपीएडी इंसिडेंट? भाई देखिए, जब एक ट्रेन चल रही है उसको रुकने का सिग्नल दिया जाए, लाल बत्ती दिखाई जाए, स्टॉप सिग्नल दिखाई जाए तो वो रुके। कई बार ऐसा होता है कि रुकती नहीं है ट्रेन, और ये खासकर सुबह के समय पे और शाम के समय पे ज्यादा होता है। सुबह छह से आठ के बीच में और शाम को छह से आठ के बीच में ओवरऑल ये पर्टिकुलर एसपीएडी के केसेस ज्यादा देखे गए और उन लोकोमोटर पायलट्स के रिस्पेक्ट में और ज्यादा देखे गए जिनकी उम्र छियालीस से ज्यादा की है। ओके, ऐसा बताया जाता है कि ये जो लोकोमोटर पायलट्स हैं स्ट्रेस के एनवायरनमेंट में काम करते हैं, अगर पर्सनल और प्रोफेशनल फ्रंट में परेशान है तो एसपीएडी के इंसिडेंट बढ़ सकते हैं और इस प्रकार के इंसिडेंट्स पोटेंशियली एक रेलवे का एक्सीडेंट कॉज कर सकते हैं। क्योंकि जब रेड सिग्नल है तो ट्रेन को रुकने को बोला गया, ट्रेन ना रुकी, सामने से कोई दूसरी ट्रेन आ रही हुई या फिर जो ट्रैक का अलाइनमेंट है वो सही नहीं है, तो उस केस में ट्रेन का एक्सीडेंट हो सकता है। इसलिए जोनल रेलवेज के सारे जनरल मैनेजर्स को एक एडवाइजरी इशू की गई है कि समय समय पे आप लोकोमोटर पायलट्स के बैकग्राउंड इन्फो को चेक करते रहें, ओवरऑल इस बात को पेरूज करते रहें रेगुलरली कि ग्राउंड लेवल पे सारे सेफ्टी प्रोटोकॉल्स को फॉलो किया जा रहा है कि नहीं किया जा रहा है। जो कॉल डिटेल्स है यहाँ पे लोकोमोटर पायलट्स की, उसको समय समय पे एनालाइज किया जाए, देखा जाए कि ये लोकोमोटर पायलट्स प्रॉपर तरीके से ग्राउंड लेवल पे अपना काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। जब ट्रेन चल रही है तो इन लोकोमोटर पायलट्स का जो फोन है वो स्विच ऑफ मोड में होना चाहिए। इस प्रकार के बहुत से ओवरऑल अरेंजमेंट्स यहाँ पे किए जा रहे हैं। ठीक है, समय समय पे ब्रेक कॉन्टिन्यूटी और ब्रेक फील्ड टेस्ट कंडक्ट करवाना लोकोमोटर पायलट्स का। लोकोमोटर पायलट्स का बोलना कि अगर आपको कोई भी डाउट लगता है तो आप इमरजेंसी ब्रेक मारिए, ओवरऑल ट्रेन को रोक दीजिए, किसी भी प्रकार का एक्सीडेंट नहीं होना चाहिए। वॉकी टॉकी पे कम्युनिकेशन मत करिए स्टेशन मास्टर के साथ, क्योंकि इससे कभी-कभी कंफ्यूजन हो जाता है ओवरऑल, क्योंकि सेंट्रलाइज तरीके से ट्रेन के मूवमेंट को यहाँ पे मॉनिटर किया जाता है।
समय समय पे सीनियर रेलवे ऑफिसर्स का यहाँ पे एक्सपेक्शन होनी चाहिए, सिग्नल साइटिंग कमेटी प्रॉपर तरीके से ग्राउंड लेवल पे काम करे। तो इस प्रकार के बहुत से आइडियाज यहाँ पे दिए जा रहे हैं ओवरऑल एसपीएडी इंसिडेंट्स को रोकने के लिए। क्योंकि ये जो एसपीएडी इंसिडेंट्स अगर ये एक लिमिट से ज्यादा बढ़ेंगे तो कल की डेट में कोई मेजर इंसिडेंट भी हो सकता है। देखिए, सिग्नल पासिंग एंड डेंजर को अगर आप वायलेट कर रहे हो, मतलब आप सेट प्रोटोकॉल को वायलेट कर रहे हो, अभी सेट प्रोटोकॉल को वायलेट कर रहे हो तो कोई ना कोई सेफ्टी इंसिडेंट तो देखो भाई हो ही सकता है, कभी ना कभी सामने से आके कोई ना कोई गाड़ी भेड़ सकता है, ओवरऑल एक बड़ा इंसिडेंट हो सकता है। इसको अवॉइड करना, इसके लिए प्लानिंग करना यहां बहुत ज्यादा जरूरी है। ज्यादातर एसपीएडी के केसेस में जो इंसिडेंट्स होते हैं वो लैक ऑफ कंसंट्रेशन की वजह से होते हैं, लैक ऑफ अलर्टनेस, नेग्लिजेंस, इन सब चीजों की वजह से होते हैं। इन सब चीजों को अवॉइड करना बहुत ज्यादा जरूरी है। फिर बात की जा रही है भाई जीएस पेपर टू के रिस्पेक्ट में पचहत्तर किलो हीरोइन ड्रग्स पाया गया है गुजरात के मुंद्रा पोर्ट से। पंजाब पुलिस और गुजरात के एंटी टेररिस्ट स्क्वाड ने एक ऑपरेशन किया और पता चला कि मुंद्रा पोर्ट के कच्छ डिस्ट्रिक्ट में जो मुंद्रा पोर्ट है वहां पे एक कंटेनर के अंदर पचहत्तर किलो हीरोइन छुपी हुई थी। तीन सौ पचहत्तर करोड़ का आइटम ये छुपा हुआ था। ये जो पर्टिकुलर कंटेनर है दुबई से लोड किया गया था और मुंद्रा पोर्ट के किसी एक कंटेनर फ्रेट स्टेशन पे पड़ा हुआ था। तो यहाँ पे जो अथॉरिटीज थी, एटीएस है और पंजाब पुलिस है, इसको एक टिप ऑफ मिली। ये तुरंत वहां पहुंचे, इन्होंने कंटेनर खोल के देखा और उस कंटेनर के अंदर ये जो पर्टिकुलर हीरोइन है ये पड़ी पाई गई। ये जो सस्पेक्टेड कंटेनर था इसके शिपिंग बिल में और बिल ऑफ एंट्री में टेक्सटाइल डिक्लेयर किए गए थे, कस्टम्स फाइलिंग में टेक्सटाइल डिक्लेयर किया गया। लेकिन जब इस कंटेनर को खोला गया तो अथॉरिटीज को डाउट हुआ कि एक तिहाई कंटेनर खाली पड़ा है। देखिए, चाहे बीस फीट का कंटेनर हो चाहे चालीस फीट का कंटेनर हो, पूरा भरा हुआ होता है, खाली नहीं छोड़ा जाता। जो भी एक्सपोर्टर्स हैं, देखिए या तो हैवी कार्गो होगा या फिर लो वेट कार्गो होगा। लो वेट कार्गो में एक कंटेनर में बहुत सारे इंपोर्टर्स का सामान होता है और अगर इंपोर्टर पूरा कंटेनर अपने लिए बुक करता है तो पूरा कंटेनर उस इंपोर्टर के सामान से भरा हुआ होता है। कंटेनर को खाली नहीं छोड़ा जाता है ताकि कॉस्ट इफेक्टिव वे से इंपोर्ट एक्सपोर्ट किया जाए। लेकिन ये कंटेनर एक तिहाई खाली था, तो सबसे पहले अथॉरिटीज का यहाँ पे डाउट आ गया कि यार ये क्या बवाल है, ये खाली क्यों है कंटेनर। तो जो 540 टेक्सटाइल रोल्स थे उनके अंदर चौसठ में ये जो हीरोइन थी ना, इसको छुपा दिया गया था। 375 करोड़ की मार्केट वैल्यू है इस पर्टिकुलर हीरोइन की। और इस प्रकार के बहुत से इंसिडेंसेस रिसेंटली गुजरात के पोर्ट्स में देखने को मिल रहे हैं। अभी रिसेंटली देखिए अप्रैल में एंटी टेररिस्ट स्क्वाड ने एक ज्वाइंट ऑपरेशन किया डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस के साथ और 1300 करोड़ की जो हीरोइन थी वो सीज की गई कांडला पोर्ट कच्छ में। ओके, मुंद्रा में दूसरा मेजर कंसाइनमेंट है। अफगानिस्तान से 3000 किलो के लगभग की जो आप कह सकते हो हीरोइन थी, जो ड्रग्स थी, वो बंदर अब्बास ईरान के पोर्ट के थ्रू इंडिया में आई थी। इक्कीस हजार करोड़ उसकी वैल्यू थी, वो भी मुंद्रा में पकड़ी गई थी। चेन्नई बेस्ड इंपोर्टर थे, उनको अरेस्ट किया गया था, कुछ अफगान नेशनल्स को अरेस्ट किया गया था, एनआईए को वो केस पकड़ाया गया था। किस प्रकार से इंडिया के अंदर ड्रग पेडलर्स और स्मगलिंग माफिया गुजरात का इस्तेमाल कर रहे हैं स्मगलिंग के एक प्लेग्राउंड को बनाने के लिए, इस मोडस ऑपरेंडी को डीकोड करने की कोशिश कर रही थी अथॉरिटीज।
तो इस कंटेक्स्ट में ओवरऑल समय समय पे मुंद्रा पोर्ट से, कांडला पोर्ट से इस प्रकार से हीरोइन का सीजर होना यह अपने आप में खतरनाक सिग्नल दे रहा है। 2022 की बात की जाए तो छह केसेस ड्रग सीजर्स के फ़ाइल किए गए थे गुजरात एटीएस के द्वारा, जिसमें 717.3 केजी ऑफ़ ड्रग्स पाई गई थी, जिसकी मार्केट वैल्यू थी लगभग साढ़े तीन हज़ार करोड़। 23 परसेंट इसमें इन्वॉल्व है 2022 में और 16 पाकिस्तानी उसमें। मतलब 2022 में अकेले गुजरात एटीएस ने 717 किलो ड्रग पकड़ा है। और पिछले साल की तो बात ही छोड़ दो, पिछले साल तो अकेले ही कंसाइनमेंट में 3000 किलो पकड़ा गया था। 2020 और 21 में अगर देखा जाए, गुजरात के केवल एंटी टेररिस्ट स्क्वाड की बात करो तो 327 किलो ड्रग्स पकड़ा गया जिसकी मार्केट वैल्यू लगभग 1600 करोड़ रुपए है। पर बहुत सारे पाकिस्तानी नेशनल इसमें एप्रीहेंड किए गए। लेकिन जो सबसे बड़ा सीजर था, वो था भाई तीन हज़ार किलो, लगभग उनतीस सौ अट्ठासी, two nine eight eight kilo का जो आप कह लो हीरोइन पकड़ी गई थी, सेमी प्रोसेस टाक स्टोन के साथ आ रही थी, बंदर अब्बास में पकड़ी गई थी, इक्कीस हज़ार करोड़ की थी, जो कंटेनर था वो कहाँ से आया था? अफ़गानिस्तान से। तो ओवरऑल गुजरात को एक कह लो हब की तरह इस्तेमाल कर रहे हैं जो ड्रग ट्रेडर्स और सामान को, मतलब आप कह लीजिए हीरोइन को इंडिया के अंदर स्मगल करने की कोशिश की जा रही है। फिर नेक्स्ट है Sri Lankan MPs to elect new president. GS paper two में health, human resource, government policies और इंटरवेंशन में ये पर्टिकुलर न्यूज़ आपको काम आएगी। श्रीलंका के लॉ मेकर्स ने डिसाइड किया है कि एक नया प्रेसिडेंट हम चुनेंगे। आज है तेरह तारीख और अपने वादे के हिसाब से गोटाबाया राजपक्षा को आज रिजाइन कर देना चाहिए। वो करते हैं नहीं करते हैं इसकी अभी के लिए कोई कंफर्मेशन निकल के नहीं आई। हाँ, ये सुनने में आया है कि पहले भागने की कोशिश कर रहे थे, उनको भागने से रोक दिया गया। आप शायद मालदीव भाग गए हैं। कौन? गोटाबाया राजपक्षा। अच्छा, श्रीलंकन लॉ मेकर्स ने बोला है कि अब इस हफ़्ते हम एक नया प्रेसिडेंट चुनेंगे। जब तक नया प्रेसिडेंट नहीं चुना जाएगा तब तक प्राइम मिनिस्टर को प्रेसिडेंट बना दिया जाएगा। प्राइम मिनिस्टर बोल रहे हैं कि भाई मैं तो इंटरिम मेजर में बैठा हुआ हूँ, मैं तब तक बैठा हुआ हूँ जब तक आप लोग नया प्रेसिडेंट नहीं चुन लेते। लोग गुस्से में, फ़ूड, फ्यूल और मेडिसिन की कमी है। गोटाबाया राजपक्षा के घर के अंदर जम के बैठ गए हैं लोग। लोग बोल रहे हैं जब तक ये लीडर प्रेजेंट वाले रिजाइन नहीं करेंगे तब तक हम तुम्हारा घर नहीं छोड़ेंगे। तो अपने आप में काफ़ी खासा प्रॉब्लम हो गई है। मोस्ट प्रॉब्ली गोटाबाया राजपक्षा को रिजाइन करना ही पड़ेगा, कोई ऑप्शन नहीं है। इनके घर में इनके बेडों पे सो रहे हैं प्रोटेस्टर्स, इनकी पेंटिंगों पे मार्बल कर रहे हैं, पूल में नहा रहे हैं, किचन में खाना बना रहे हैं, ये सब यहाँ पे चालू है। जो अपोजिशन पॉलिटिकल पार्टीज़ है वो इस चीज के ऊपर बातचीत कर रही है कि कौन प्रेसिडेंट बनेगा, कौन प्राइम मिनिस्टर बनेगा। अब अपने आप में इस समय पे इस हॉट सीट पे बैठेगा कौन, रिस्पॉन्सिबिलिटी लेगा कौन देश की, इसके बारे में अभी भी कोई क्लियर कट जानकारी नहीं निकल पा रही। क्योंकि जब कोई लीडरशिप आएगी तब आईएमएफ के बेल आउट के ऊपर आगे बातचीत बढ़ेगी, डेप्ट सस्टेनेबिलिटी को एड्रेस करने की कोशिश की जाएगी। एक प्रॉपर फंक्शनल सरकार तो होनी चाहिए ना। अब वही नहीं है, ओवरऑल लीडर्स इस बात पे डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं, देश अपने लिए कोई प्रॉपर लीडर नहीं ढूंढ पा रहा है, तो ये मुश्किल समय है श्रीलंका के लिए। आ जाते हैं भाई एडिटोरियल डिस्कशन पे अपने। अगर अब तक आपने वीडियो पे लाइक का बटन नहीं दबाया दोस्तों, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं कर लिया किया है तो कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, हो सके तो ज्वाइन बटन जरूर दबाएँ, लाइक जरूर करें दोस्तों वीडियो के एंगेजमेंट को बढ़ाने के।
चलिए यहाँ देखिए क्या कहा जा रहा है। गवर्नमेंट का 10 लाख नौकरियाँ क्रिएट करने का प्लान ओवरऑल फेल हो सकता है, सक्सेसफुल नहीं होगा। ये कौन से बेसिस पे कहा जा रहा है? देखिए 40 लाख की सैंक्शन पोस्ट है गवर्नमेंट जॉब्स की, जिसमें से 22 परसेंट वैकेंट है, और इन्हीं को सरकार अगले 18 महीनों में बढ़ेगी। लगभग 10 लाख जॉब यहाँ पे निकल गई, टू बी प्रिसाइज तो साढ़े आठ लाख के लगभग। अब सबसे खास बात यहाँ पे यह है कि जो हमारे लीडर्स हैं, पीएम मोदी साहब हैं, ये इसको हिस्टोरिक स्टेप कह रहे हैं। लेकिन ऑथर का ये बोलना है तो अब तक सरकार कैसे काम कर रही है, अब तक सरकारी डिपार्टमेंट कैसे चल रहे हैं, क्या सरकार 20 परसेंट वैकेंसीज के साथ काम कर रही है? देखिए ये बात बिल्कुल सही है, गवर्नमेंट के ऐसे बहुत से डिपार्टमेंट्स हैं जो सीवियरली अंडरस्टाफ्ड है। बहुत सी जगह सरकार में जो एम्प्लॉयज हैं वो बहुत हैवी इंटेंस प्रेशर में काम करते हैं। लोगों को लगता है कि सरकारी नौकर काम नहीं करते। हो सकता है कि कुछ गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स में सरकारी नौकर बड़े मजे में बैठे हो, कुछ ना करते हो, बट कुछ गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स ऐसे हैं जहाँ पे सरकारी नौकर बहुत इंटेंस प्रेशर के अंदर काम करते हैं। ओके, तो ये बोल देना एक जनरल रिस्पेक्ट में कि यार सरकारी नौकर काम ही नहीं करते, ये गलत है। अभी कल की डेट में जब आप आईएएस, आईपीएस, एसडीएम, बीडीओ वगैरह बनोगे ना, आपको आइडिया नहीं है आपको कितना काम करना पड़ेगा, पर्सनल लाइफ बर्बाद हो जाएगी। रात को 12 बजे कॉल आएगा, 2 बजे कॉल आएगा, संडे को ड्यूटी कर रहे होगे, संडे को आपके घर वाले प्लान बनाएँगे डिनर का और आपको बुला लिया जाएगा काम पे। इतना काम करते हैं, मतलब अगर आप किसी एक रिस्पॉन्सिबल पोस्ट पे हो तो। तो इस समय पे नो डाउट जो सरकारी डिपार्टमेंट्स हैं वो अंडरस्टाफ्ड हैं। लगभग आठ दशमलव बहत्तर लाख वैकेंट पोजीशन है अलग अलग डिपार्टमेंट्स ऑफ सेंट्रल गवर्नमेंट में। ये किसने बोला है? Minister of state in personnel public grievance और पेंशन साहब जितेंद्र सिंह जी ने बोला था तीन फरवरी 2022 को राज्यसभा में। अब इन आठ दशमलव बहत्तर लाख में उन वैकेंसीज को जोड़ दिया जाए जो पब्लिक सेक्टर बैंक में, डिफेंस फोर्सेज में, पुलिस में, हेल्थ सेक्टर में, सेंट्रल स्कूल, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज में, तो नंबर ऑफ वैकेंसीज यहाँ पे कितनी हो जाएँगी? तीस लाख। इसमें अगर स्टेट गवर्नमेंट की वैकेंसीज को जोड़ दो तो ये और ऊपर चली जाएँगी। तो ऑलरेडी जो नंबर ऑफ वैकेंसीज है वो बहुत ज्यादा है, और यहाँ पे जो सरकार की तरफ से अनाउंसमेंट आया है वो कितने का आया है? दस लाख जॉब। तो जो सैंक्शनड पोस्ट है उसमें जो खाली पोस्ट है उसी को भरने के लिए अगर आप एक रेवोल्यूशनरी स्टेप बोलोगे तो ये सही नहीं है, ऐसा ऑथर यहाँ पे बोल रही है। ऑलरेडी गवर्नमेंट में एक सीरियस शॉर्टेज ऑफ स्टाफ है। ये जो सीरियस शॉर्टेज ऑफ स्टाफ है ये बहुत समय पे बहुत सी प्रॉब्लम्स क्रिएट कर देता है, काम में डिले होता है, करप्शन होता है, बहुत सी इनएफिशिएंसीज यहाँ पे पनपती हैं। तो ऑथर यहाँ पे सरकार के इंटेंशन को पॉइंट आउट कर रही है। एकदम से सरकार ये सीटें कैसे अनाउंस कर रही है, क्या सरकार को बड़ी टेंशन हो गई कि शॉर्टेज है? अगर शॉर्टेज थी तो शॉर्टेज तो लंबे समय से थी, ऑलरेडी आठ नौ साल हो चुके हैं बीजेपी सरकार के, शॉर्टेज को भरा क्यों नहीं गया, अब एकदम से क्यों भर रहे हैं, और ओवरऑल नंबर ऑफ वैकेंसीज ज्यादा है, क्या इलेक्शन आने वाले हैं इसलिए भर रहे हैं, इस प्रकार के कुछ सवाल यहाँ पे ऑथर उठा रही है। ओवरऑल देखा जाए तो सरकारी इंप्लॉयमेंट में नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट वर्कर्स बढ़ रहे हैं और परमानेंट इंप्लॉयमेंट कम हो रहा है। कॉन्ट्रैक्ट वर्कर्स 2017 में 11.11 लाख थे सरकारी इंप्लॉयमेंट में, 2020 में 13.25 लाख है और 2021 में 24.31 लाख है। तो एक क्वेश्चन तो ये उठाया जा रहा है कि सरकारी इंप्लॉयमेंट में जो कॉन्ट्रैक्ट वर्कर्स होते हैं, टेम्परेरी वर्कर्स होते हैं, इनके नंबर को बढ़ाया जा रहा है। मतलब ओवरऑल अनऑर्गेनाइज्ड इंप्लॉयमेंट को प्रमोट किया जा रहा है और अन ये ऑर्गेनाइज्ड इंप्लॉयमेंट को डिस्करेज किया जा रहा है।
क्योंकि ऑर्गेनाइज्ड एम्प्लॉयमेंट में पैसा ज्यादा खत्म करना पड़ेगा, आपको एनपीएस की सुविधा देनी पड़ेगी, प्रॉपर तनख्वाह देनी पड़ेगी, परमानेंट गवर्नमेंट एम्प्लॉय बनाना पड़ेगा। तो सरकार यहाँ पे टेम्पररी बेसिस पे काम चलाना चाहती है सस्ते में, ऐसा यहाँ पे बोला जा रहा है। फिर जो ऑनररी वर्कर्स हैं, जैसे आंगनवाड़ी वर्कर्स हो गए, इनके हेल्पर्स हो गए, आशा एक्टिविस्ट हो गए, ये बहुत कम तनख्वाह पे काम करते हैं। तो ये सब बातें ओवरऑल यहाँ पे पॉइंट आउट की जा रही है, ठीक है ना। खासकर ये जो आंगनवाड़ी और आशा वर्कर्स हैं, पैंडेमिक के समय पे जब इनका काम पॉइंट आउट किया गया था तो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन तक ने इंडियन सरकार को बोला था कि इनकी जो वर्क कंडीशन है वो डिसेंट नहीं है, आप इनको डिसेंट वर्क कंडीशन दीजिए, सोशल सिक्योरिटी का पैकेज दीजिए वगैरह वगैरह। भारत सरकार ने थोड़े बहुत स्टेप्स इनके लिए अनाउंस किए भी हैं। अब कुछ स्टैटिस्टिक्स की बात करते हैं। अप्रैल 2022 के डाटा के हिसाब से इंडिया की लेबर फोर्स है 437.2 मिलियन, मतलब 43 करोड़ बहत्तर लाख, 43.72 करोड़। अब अगर labour force participation rate India का 42.13% माना जाए तो centre for monitoring Indian economy के हिसाब से, तो अभी के लिए इंडिया के अंदर अनएम्प्लॉयमेंट रेट है 20%। 20% का अनएम्प्लॉयमेंट रेट मतलब क्या हो गया कि लगभग 3 करोड़ लोगों के पास नौकरी नहीं है इंडिया के अंदर जो नौकरी चाहते हैं, और हर साल 50 लाख से 70 लाख वर्कर्स जॉब फील्ड को ज्वाइन कर रहे हैं, मतलब ओवरऑल वो पोटेंशियल भावी है, उनको नौकरियाँ चाहिए। तो 3 करोड़ लोगों के पास नौकरी है नहीं और हर साल 50 लाख से 70 लाख वर्कर्स जो कि नौकरी करना चाहते हैं ये लिस्ट में जुड़ते जा रहे हैं वर्ल्ड बैंक के डाटा के हिसाब से। तो इस कंटेक्स्ट में ऐसा बताया जा रहा है कि अगले 18 महीनों में अगर आप 10 लाख जॉब्स क्रिएट करते भी हो तो भी ये बहुत कम होने वाले हैं, क्योंकि 3 करोड़ लोग अनएम्प्लॉयड हैं, 50 से 70 लाख वर्कर्स अनएम्प्लॉयड की कैटेगरी में हर साल बढ़ते जा रहे हैं, और उस केस में अगले 18 महीनों में 10 लाख लोगों की हायरिंग कुछ भी नहीं है। It is next to impossible. तो यहाँ पे ओवरऑल ऑथर ये बोल रही हैं कि सरकार को सामने आना चाहिए, सरकार ये बोले कि प्राइवेट सेक्टर एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करेगा, ये सही अप्रोच नहीं है। सरकार को यहाँ पे इनिशिएटिव लेनी चाहिए, सरकार को स्ट्रगलिंग इकोनॉमी को उबारना चाहिए, सरकार को बड़े स्केल पे मास रिक्रूटमेंट निकालना चाहिए, तब जाके ओवरऑल हम इस प्रॉब्लम को टैकल कर पाएँगे। मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट और राज्य की सरकारों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जितनी ज्यादा जॉब्स क्रिएट की जा सके उतनी क्रिएट की जाए। मिशन मोड में आप एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करिए अनएम्प्लॉयड को। सरकार ये सोच के बैठे कि ज्यादातर एम्प्लॉयमेंट हम प्राइवेट सेक्टर में पैदा करेंगे, ये अप्रोच है नहीं सही है। अभी सरकार का क्या बोलना है? सरकार का बोलना है वैसे ही यार फिजिकल डेफिसिट इतनी ज्यादा चल रही है, हमारे जो एक्सपेंसेस हैं वो हमारी अर्निंग से बहुत कम है, अब उसमें तुम बोलो कि हम और रिक्रूटमेंट करेंगे तो कुछ दिन बाद हम तनख्वाह तक देने लायक नहीं रहेंगे, श्रीलंका जैसी हालत हो जाएगी यहाँ पे। इस कंटेक्स्ट में अगर कुछ नेशनल और इंटरनेशनल रिपोर्ट्स देखी जाए, रैंकिंग्स देखी जाए, तो इंडिया बहुत सारी और कंट्रीज से हेल्थ और न्यूट्रिशन के कंटेक्स्ट में बहुत पीछे है। वुमेन और चिल्ड्रन के हेल्थ न्यूट्रिशन के रिस्पेक्ट में ज्यादातर बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है, एजुकेशन लिटरेसी और स्किल्स की कमी है, अर्ली चाइल्डहुड समय पे चिल्ड्रन केयर की कमी है। तो ये सब चीजें भी यहाँ पे जोड़ दी गई हैं।
तो बेसिकली सरकार को सामने आकर रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी है। ऑथर का बोलना है कि सरकार नौकरियाँ दे, सरकार बेसिक नीड्स दे, हर चीज़ प्राइवेट कंपनियों के ऊपर ना छोड़ी जाए। जो हमारी पॉपुलेशन की नीचे का 40 परसेंट का तबका है, उनको सीधे सीधे बेनिफिट सरकार की तरफ़ से जाना चाहिए, चाहे वो नौकरी का हो, चाहे वो हेल्थ का हो, चाहे वो एजुकेशन का हो, बेसिक वेलबींग, ह्यूमन डेवलपमेंट, सब कुछ bottom 40 percent of the population सीधे सरकार से जाना चाहिए। उसके साथ साथ एमएसएमई सेक्टर पे सरकार को फोकस करना चाहिए। एक नई इंडस्ट्रियलाइजेशन पॉलिसी लाने की ज़रूरत है एमएसएमई सेक्टर के लिए, ताकि इनकी प्रोडक्टिविटी बढ़ाई जाए, इनके फाइनेंसेस बढ़ाए जाए। वैसे एमएसएमई सेक्टर के लिए सरकार ने बहुत से प्रोग्राम्स यहाँ पे इंप्लीमेंट किए हैं, लेकिन बड़े सारे अलग अलग आप कह लो एक्सपर्ट्स का बोलना है कि इंडिया के अंदर एमएसएमई सेक्टर के लिए अभी भी उतना नहीं किया जा रहा जितनी ज़रूरत है। बड़े बड़े कॉर्पोरेट एंटरप्राइजेस को सपोर्ट किया जाता है, एमएसएमई सेक्टर्स अक्सर कर बहुत से फ़ील्ड में अनकॉम्पिटेटिव हो जाते हैं। फिर एक अर्बन इकोनॉमी को डेवलप करने की ज़रूरत है। अर्बन इलाकों में नरेगा जैसा अर्बन एम्प्लॉयमेंट गारंटी प्रोग्राम लाने की ज़रूरत है। अब ये बात तो बहुत सारे लोग बोल चुके हैं। अर्बन प्रोग्राम में सरकार को बेसिक अर्बन सर्विसेज़, यूथ को नौकरियाँ प्रोवाइड करना, चाइल्ड केयर के लिए डे केयर सेंटर्स स्टैब्लिश करना ताकि वुमेन बच्चों की टेंशन किए बिना जाके अपना काम कर सकें, एक क्वालिटी अर्बन लाइफ को फैसिलिटेट करना, ये यहाँ पे सरकार मतलब हर चीज़ सरकार के ऊपर डाल दी है। सरकार इंप्लॉयमेंट क्रिएट करे, सरकार बेसिक लेवल पे लोगों को सुविधाएँ दे, खासकर बॉटम 40 परसेंट ऑफ़ द आबादी को। ये ओवरऑल यहाँ पे इंदिरा हिरवे जी और नेहा शाह जी बोल रहे हैं, मतलब ये बेसिकली वेलफेयर स्टेट की बात बोल रही है। ठीक है, इनके आइडियाज़ अच्छे हैं, बट सबसे बड़ा सवाल ये उठता है, क्या सरकार के पास इतने मीन्स हैं, क्या सरकार के पास इतने रिसोर्सेज हैं, क्या सरकार के पास इतना पैसा है कि वो इतना खर्चा अफोर्ड कर सके? इसका जवाब यहाँ पे इन्होंने भी नहीं दिया है और इसका जवाब बहुत से लोगों के पास नहीं है। फिर नेक्स्ट बात करते हैं, the scale of municipal finances in inadequate, fiscal deficits, constraint in tax base expansion, weakening of institutional mechanism are challenges. देखिए, म्युनिसिपल फाइनेंसेस के हेल्थ ये अपने आप में एक बड़ी प्रॉब्लम है। चौहत्तरवां संशोधन सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट ने उन्नीस सौ बानवे में अर्बन लोकल बॉडीज को ताकत दी, रूरल लोकल बॉडीज को ताकत दी, अर्बन लोकल बॉडीज में म्युनिसिपैलिटी वगैरह आती। अर्बन लोकल बॉडी की फ़िज़िकल एम्पावरमेंट की बात की। अब उन्नीस सौ बानवे से 30 साल बीत चुके हैं, हम 2022 में आ चुके हैं, तीन डेकेड्स की ग्रोथ। अब इन ग्रोथ में अगर देखा जाए तो अभी भी ये जो अर्बन लोकल बॉडीज हैं वो फ़िज़िकल डेफिसिट से सफर कर रही हैं, टैक्स बेस्ड एक्सपेंशन इनका नहीं हो पा रहा है, इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म कमज़ोर पड़ा हुआ है। मतलब ओवरऑल अगर आप देखो तो इन अर्बन लोकल बॉडीज के पास ग्राउंड लेवल पे चीजों को इंप्लीमेंट करने के लिए खुद का पैसा कम है। अब ये सब चीजें मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। Indian Institute for Human Settlement ने डाटा एनालाइज किया 80 अर्बन लोकल बॉडीज का 24 स्टेट्स में, कब से कब तक, 2012-13 टू 2016-17। ये समझने के लिए कि अर्बन लोकल बॉडीज के पास कितना पैसा है, किस प्रकार से वो अपने पैसे को खर्च कर रहे हैं, वगैरह वगैरह। अब अगर देखा जाए तो अर्बन लोकल बॉडीज के पास जो खुद का पैसा आता है वो उनके टोटल रेवेन्यू से कम है।
On an average urban local bodies के पास ओन सोर्सेस से 47 परसेंट पैसा आता है। अब आप बोलोगे अर्बन लोकल बॉडीज के ओन सोर्सेस कौन है? तो अर्बन लोकल बॉडीज जो भी टैक्सेस लगाते हैं, ठीक है ना? अर्बन लोकल बॉडीज के डोमेन में जो भी प्रॉपर्टीज़ आती हैं, जो भी एडवर्टीजमेंट आती है, उनके ऊपर टैक्सेस लगाया जाता है। बिल्डिंग परमिशंस देने के लिए, ट्रेड लाइसेंसिंग देने के लिए urban local bodies user charges, fees charge करती हैं। तो ये आप कह सकते हो कि अर्बन लोकल बॉडी का लोकल आप कह लीजिए ओन रेवेन्यू प्रोफेशनल टैक्स लगाया जाता है लोगों के ऊपर अक्सर कर। अगर आप किसी बड़े इलाके में, मुंबई, चेन्नई जैसे इलाके में काम करो तो आपको अपनी सैलरी स्लिप में प्रति महीना दो सौ रुपया कटा हुआ नज़र आएगा, वो अर्बन लोकल बॉडी के पास जाता है, उसको आप प्रोफेशनल टैक्स बोलते हो। तो ये सब ओन सोर्सेज ऑफ़ इनकम है अर्बन लोकल बॉडीज के। दूसरा अर्बन लोकल बॉडीज का सोर्स होता है कि सरकार की तरफ़ से मदद मिलना। तो अगर केंद्र की सरकार और राज्य की सरकार यहाँ पे पैसा देती है अर्बन लोकल बॉडीज को तो उसको बोला जाता है आईजीटी, इंटर गवर्नमेंटल ट्रांसफर्स। तो इंटर गवर्नमेंटल ट्रांसफर्स के थ्रू पैसा आता है इन अर्बन लोकल बॉडीज के पास, कहाँ से? केंद्र की सरकार से, राज्य की सरकार से। लेकिन ये दोनों ही हेड को मिला दो, इंटर गवर्नमेंटल ट्रांसफर्स को भी मिला दो और जो इन अर्बन लोकल बॉडीज का ओन रेवेन्यू होता है इसको भी मिला दो, तो भी ओवरऑल अर्बन लोकल बॉडीज का पूरा खर्चा नहीं चल पाता है। क्योंकि जो ओन रेवेन्यू है वो 40 परसेंट टोटल रेवेन्यू है भाई किसका? अर्बन लोकल बॉडीज का। इसमें से 29 परसेंट उनका टैक्स रेवेन्यू की वजह से आता है। तो कुल मिला के अगर देखा जाए तो urban local bodies overall revenue autonomy के रिस्पेक्ट में बॉयंसी नहीं रख पा रहे। अर्बन लोकल बॉडीज के पास सबसे ज़्यादा पैसा कहाँ से आता है? प्रॉपर्टी टैक्स से। और प्रॉपर्टी टैक्स से जितना भी पैसा टोटली अर्बन लोकल बॉडीज के पास आ रहा है वो हमारी जीडीपी का केवल 0.15 परसेंट है। वहीं पे अगर आप डेवलपिंग कंट्रीज़ दुनिया भर की बात करो तो अर्बन लोकल बॉडीज के पास प्रॉपर्टी टैक्स से जितना पैसा आता है वो 0.6 परसेंट होता है उनकी जीडीपी के। और डेवलप्ड कंट्रीज़ में ये नंबर है वन परसेंट ऑफ़ जीडीपी। तो डेवलप्ड कंट्रीज़ में अर्बन लोकल बॉडीज को जो भी पैसा मिलता है प्रॉपर्टी टैक्सेस को वो वन परसेंट ऑफ़ जीडीपी होता है। और इंडिया के अंदर ये कितना है? पॉइंट वन फाइव परसेंट। हमारी साथ की डेवलपिंग कंट्रीज़ से भी कम पैसा मिलता है प्रॉपर्टी टैक्सेस से हमारी अर्बन लोकल बॉडीज को। इस पर्टिकुलर क्वांटम को बढ़ाने की ज़रूरत है, इस पॉइंट वन फाइव परसेंट को यहाँ पे बढ़ाने की ज़रूरत है। क्योंकि अर्बन लोकल बॉडीज के पास जब तक खुद से पैसा इकट्ठा करने की प्रोवेस नहीं होगी, काबिलियत नहीं होगी, तब तक लॉन्ग टर्म में जो अर्बन लोकल बॉडीज हैं ये कॉम्पिटिटिव नहीं हो पाएँगे। फिर बात करते हैं आईजीटीज की, इंटर गवर्नमेंटल ट्रांसफर्स की। अर्बन लोकल बॉडी बहुत हद तक इंटर गवर्नमेंटल ट्रांसफर्स के ऊपर भी डिपेंडेंट है। केंद्र की सरकार की तरफ़ से पैसा आ गया, सेंट्रल फाइनेंस कमीशन ने रिकमेंडेशन दी, उससे पैसा हो गया, स्टेट फाइनेंस कमीशन ने बोला कि भाई इतना पैसा अर्बन लोकल बॉडीज को दे दो, उससे पैसा हो गया। अब 2012-13 से देखा जाए एक्सटर्नल ग्रांट्स में जो आईजीटीज हैं, ठीक है ना, 40 परसेंट अर्बन लोकल बॉडीज का टोटल रेवेन्यू बनाती है। तो सैंतालीस परसेंट ओन रेवेन्यू से आया, लगभग 40 परसेंट कहाँ से आया? आईजीटी से। मतलब केंद्र की सरकार ने जो पैसा दे दिया, राज्य की सरकार ने जो पैसा दे दिया, उससे लगभग इतना पैसा आया किसके पास? अर्बन लोकल बॉडीज के पास।
अब इसका इंटरनेशनल फिगर चेक करते हैं। देखिए ओवरऑल अर्बन लोकल बॉडीज के पास इंटर गवर्नमेंटल ट्रांसफर से जो पैसा आ रहा है वो 0.5 परसेंट है जीडीपी का। अगर इंटरनेशनल एवरेज की बात की जाए तो ये नंबर निकल के आता है दो से पाँच परसेंट ऑफ़ जीडीपी। तो बेसिकली इंटर गवर्नमेंटल ट्रांसफर के थ्रू जो भी पैसा आता है यहाँ पे अर्बन लोकल बॉडीज के पास, वो ओवरऑल जीडीपी का पॉइंट पाँच परसेंट है, जबकि ये नंबर पूरी दुनिया में दो से पाँच परसेंट की रेंज में वेरी करता है। मतलब हमारे पास इंटर गवर्नमेंटल ट्रांसफर जो जा रहा है यूएलबी में, वो भी बहुत कम है। तो यूएलबी का ओन रेवेन्यू कम है, इनके पास इंटर गवर्नमेंटल ट्रांसफर कम है। इन दोनों ही को बढ़ाने की ज़रूरत है यहाँ पे, और इन दोनों को ही बढ़ाने में केंद्र की सरकार और राज्य की सरकार का एक बहुत मेजर रोल है। अगर यूएलबीज अपनी बैलेंस शीट को नहीं सुधारेंगे, अपने ओन रेवेन्यू मेथोडोलॉजीज को नहीं इंप्रूव करेंगे, तो लॉन्ग टर्म में सस्टेनेबल नहीं हो पाएँगे। अब ओवरऑल हमको यह भी समझना पड़ेगा कि यूएलबी किस प्रकार की है। देखिए, तीन प्रकार की सिटीज़ हैं। एक क्लास वन ए सिटीज़ जिनकी आबादी पचास लाख से ज़्यादा है, दूसरी है क्लास वन बी सिटीज़ जिनकी आबादी दस से पचास लाख के बीच में, और तीसरी है क्लास वन सी सिटीज़ जिनकी आबादी एक से दस लाख के बीच में। अब ये तीन प्रकार की आबादी वाले शहर हैं और इन शहरों में ओवरऑल पैसा किस हिसाब से आता है वो वेरी करता है। जैसे जो क्लास वन ए सिटीज़ है जिसमें पचास लाख से ज़्यादा की आबादी है, यहाँ पे जो लार्जेस्ट रेवेन्यू सोर्स होता है अर्बन लोकल बॉडी के लिए वो होता है टैक्स। वहीं पे जो क्लास बी और क्लास वन सी सिटी है वहाँ पे इंटर गवर्नमेंटल ट्रांसफ़र से ज़्यादा पैसा आता है। तो ओवरऑल यहाँ पे जगह के हिसाब से इन अर्बन लोकल बॉडीज को सस्टेनेबल बनाने की ज़रूरत है। कुछ स्टैटिस्टिक दे रखी है, बट जो इंपॉर्टेंट स्टैटिस्टिक होती है वही मैं आपके साथ डिस्कस करता हूँ। अब एक और इंपॉर्टेंट चीज है ऑपरेशंस एंड मेंटेनेंस एक्सपेंसेस। ये भाई किसी भी अर्बन लोकल बॉडी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अर्बन लोकल बॉडी को बहुत प्रकार की चीजें करनी है, रोडें बनानी है, स्कूल बनाने, पब्लिक हॉस्पिटल्स बनाने, इसके लिए पैसा चाहिए। पर ये ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस एक्सपेंसेस में आता है। अर्बन लोकल बॉडी के इलाके में लोगों को प्रॉपर सुविधाएँ मिले, प्रॉपर आप कह लो एवेन्यूज मिले, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है अर्बन लोकल बॉडी की, और अर्बन लोकल बॉडी को इसके लिए चाहिए पैसा। तो अगर देखा जाए जो ओएनएम एक्सपेंसेस है अर्बन लोकल बॉडीज के, अर्बन लोकल बॉडी का जो टोटल रेवेन्यू एक्सपेंसेस है उसमें जो ओएनएम एक्सपेंसेस है वो 2012-13 में 30 परसेंट था, 2016-17 में 35 परसेंट हो चुका है। ये एक्सपेंसेस आगे आने वाले समय में बढ़ेंगे और ये जरूरी भी है क्योंकि ये एक्सपेंसेस लोगों को जो सुविधाएँ मिलती है वो डिसाइड करते हैं। तो ओवरऑल ये जो एक्सपेंसेस हैं ये यूजर चार्जेस के थ्रू, नॉन टैक्स रेवेन्यू के थ्रू, ओवरऑल सरकार की जो मदद है उनके थ्रू पूरा करने की जरूरत है। फॉर एग्जाम्पल अब अर्बन लोकल बॉडी को सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट करना है, वेस्ट वाटर मैनेजमेंट करना है, वाटर सप्लाई को इंश्योर करना है, तो इसके लिए तो पैसा आना जरूरी है ना। और वो पैसा ज्यादातर जो लोग इन सुविधाओं को उठा रहे हैं उनके चार्जेस के थ्रू आए तो बेहतर है। जैसे हम पानी इस्तेमाल कर रहे हैं, मैं मान लो मुंबई में रहता हूँ और मुंबई म्यूनिसिपैलिटी से जो पानी आता है बीएमसी से, मैं उसको इस्तेमाल करता हूँ, तो मुझे पानी का बिल देना पड़ेगा। जी हाँ, मुंबई में लोग पानी का बिल देते हैं। तो जो पानी लोग इस्तेमाल करते हैं उसके लोग लोग बिल दें, उससे अर्बन लोकल बॉडीज की फाइनेंशियल स्ट्रेंथ बढ़ेगी। ये अपने आप में एक विन विन सिचुएशन है कि अर्बन लोकल बॉडी एक अच्छी सर्विस दे रही है और आप उसके बदले में पैसा दे रहे हो, क्योंकि हर चीज फ्री ऑफ कॉस्ट आपको नहीं मिल पाएगी।
आपको उसके लिए पैसा पे करना पड़ेगा, क्योंकि जो वो चीज प्रोवाइड कर रही है वो अर्बन लोकल बॉडी भले वो सरकारी बॉडी है, लेकिन उसको भी तो वो चीज कहीं ना कहीं से लानी है ना। अब आप सोचो कि हर चीज हमको फ्री में मिल जाएगी तो कैसे काम चलेगा, फिर तो पूरा का पूरा मैकेनिज्म अनसस्टेनेबल हो जाएगा, सस्टेनेबल हो नहीं सकता, क्योंकि सस्टेनेबिलिटी में फाइनेंसेस की जरूरत तो पड़ती है। तो ये सब बातें यहाँ पे बताई गई। प्रॉपर टैक्सेस को इवॉल्व करने की जरूरत है, प्रॉपर्टी टैक्सेस को, ओवरऑल लैंड रिसोर्सेज रिसोर्सेज को प्रॉपर तरीके से सस्टेनेबली एक्सप्लॉइट करने की जरूरत है, इंटर गवर्नमेंटल ट्रांसफर्स के मैकेनिज्म को इंप्रूव करने की जरूरत है, कॉस्ट रिकवरी लेवल, जितनी सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है अर्बन लोकल बॉडी उस हिसाब से ओवरऑल आप रिटर्न में पैसा भी चार्ज करो लोगों को। ये सारे फैक्टर्स पे जब आप काम करेंगे तब अर्बन लोकल बॉडीज को यहाँ पे सस्टेनेबल बनाया जा सकता है लॉन्ग रन में। ठीक है भाई, फिर बात करते हैं a guarantor of free speech. यहाँ पे एलडीएफ सरकार की बात हो रही है, लेफ्ट डेमोक्रेटिक फ्रंट की। देखिए केरला के एक मिनिस्टर है साजी चेरियान जी, इनसे बोला गया रिजाइन करो। क्यों? क्योंकि इन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन के एडवर्स कमेंट्स दे दिए थे। इन्होंने बोला कि जो हमारा संविधान है ये ब्रिटिश क्राफ्टेड संविधान है, वर्किंग क्लास के अगेंस्ट है, सेक्युलरिज्म और डेमोक्रेसी जैसे कुछ शब्दों को हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में घुसेड़ दिया गया। वैसे ये जो कॉन्स्टिट्यूशन है पूरा ब्रिटिश के द्वारा क्राफ्टेड है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को बदलने की जरूरत है, इससे लोगों को परेशान किया जाता है, वर्कर्स को एक्सप्लॉइट किया जाता है, तो ये कॉन्स्टिट्यूशन लोगों को एक्सप्लॉइट करता है, ऐसा यहाँ पे सजी चेरियान ने बोल दी। अब बहुत से लोग बोलेंगे कि सजी चेरियान साहब ने यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन की डिसरिस्पेक्ट की है। मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि क्या उन्होंने डिसरिस्पेक्ट की है? इसको इस कंटेक्स्ट में जवाब दीजिए जो मैं लॉजिक अभी आपको देने वाला हूं। भारत का संविधान लिबरल है, क्या आप भारत के संविधान के अगेंस्ट कुछ बोल सकते हैं? तो जी हाँ, अगर आप कुछ अमेंडमेंट्स प्रपोज कर रहे हैं, अगर आपको लगता है कि भारत के संविधान में ये ये चेंजेस कर दिए जाए तो ज्यादा अच्छे तरीके से मैनेजमेंट होगा, तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आप अमेंडमेंट्स प्रपोज कर सकते हैं। लेकिन क्या सीधे सीधे क्रिटिसाइज करना, क्या इसको एंटी पीपल बोल देना, ठीक है ना, क्या इसको प्रो डिक्टेटर बोल देना, ये क्या सही होगा? तो अब ये परसेप्शन पे डिपेंड करता है। भारत संविधान की बात की जाए दोस्तों, भारतीय संविधान की, तो आर्टिकल 19 क्लॉज 1 सब क्लॉज 1, इसमें क्या बताया गया? इसमें देखिए फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, आप कॉन्स्टिट्यूशन की वर्किंग को क्रिटिसाइज कर सकते हो। तो चेरियान साहब यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन की वर्किंग को क्रिटिसाइज कर रहे थे, तो अगर ये कॉन्स्टिट्यूशन की वर्किंग को क्रिटिसाइज कर रहे थे तो इनको मिनिस्टर की पोस्ट से रिजाइन क्या करवाने की जरूरत थी? तो भारत एलडीएस एलडीएफ सरकार जो है ना, इसको क्रिटिसाइज कर रहा है ऑथर। ऑथर ये बोल रहा है कि अगर सज्जी चेरियान ने कॉन्स्टिट्यूशन की वर्किंग में कुछ खामियां उठाई थी तो आप खामियां को सॉल्व करो ना, आप ओवरऑल यहाँ पे मिनिस्टर से क्यों रिजाइन करवा रहे हो? और जो भी सज्जी चेरियान ने बोला था वो पूरी तरीके से गलत भी नहीं है। अब कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से बोरो किया गया, एक ऑर्गेनिक कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया और इस ऑर्गेनिक कॉन्स्टिट्यूशन में समय समय पर अमेंडमेंट्स किए गए। वैसे मैं बोलूंगा ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में बहुत फर्क है, मैंने डिटेल में आपको पॉलिटी में पढ़ाया है। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जितने भी पॉलिटिकल तबके, सोशल तबके, सबको इंक्लूड करने की बात की गई है। तो सीधे सीधे इसको नॉन वर्कर बोल देना, एंटी वर्कर बोल देना, ठीक है ना, ब्रिटिश द्वारा बनाया गया कॉन्स्टिट्यूशन बोल देना, ये देखिए मेरे पर्सनली हिसाब से गलत है, बट ठीक है। ऑथर का यहाँ पे यह कहना है कि भाई अगर आप यहाँ पे कुछ अमेंडमेंट्स प्रपोज कर रहे हैं संविधान में तो उसमें प्रॉब्लम क्या है?
अब यहाँ पे पुराने कुछ एग्जाम्पल दे रखे हैं। 1986 में हिंदी के इंपोजिशन को लेकर तमिलनाडु के अंदर के अनबजागन और नौ अदर डीएमके के लेजिस्लेटर ने part 16, 17, part 17 of the constitution को जला दिया। तो तमिलनाडु के अंदर डीएमके के पॉलिटिशियंस ने पार्ट 17 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन जला दिया। अब ये कॉन्स्टिट्यूशन की डिसरिस्पेक्ट हुई, इनके खिलाफ यहाँ पे केस फाइल हुआ, मद्रास हाईकोर्ट में केस पहुंचा और इन पर्टिकुलर आप कह लो लेजिस्लेचर्स को लेजिस्लेचर से डिस्क्वालीफाई कर दिया गया। तो अपने आप में कॉन्स्टिट्यूशन की डिसरेस्पेक्ट हुई, कॉन्स्टिट्यूशन की एक पार्ट को खुलेआम आपने जला दिया। सजी चेरियान जी ने तो कॉन्स्टिट्यूशन की वर्किंग में खामी उठाई थी, जलाया वलाया तो कुछ नहीं था ना। तो सजी चेरियान के अगेंस्ट अगर कोई एक्शन लेना था तो आप जुडिशरी में जाके केस फाइल कर सकते थे, केरला हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में जाके केस फाइल कर सकते थे। सीधे सीधे इनको मिनिस्टर की कुर्सी से हटाने की क्या जरूरत थी। तो कुछ पॉइंट्स के बेसिस पे यहाँ पे सजी चेरियान को जो एलडीएफ सरकार ने उनकी मिनिस्टर की कुर्सी से हटा दिया, इसको यहाँ पे क्रिटिसाइज किया जा रहा है और बोला जा रहा है कि अगर कोई कुछ बोलता है कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट और आपको उसके खिलाफ एक्शन लेना है तो आप जाइए कहां पे, जुडिशरी में, ना कि सीधे सीधे उनके खिलाफ एक्शन लीजिए। तो एलडीएफ सरकार ने जो सजी चेरियान को हटा दिया, सजी चेरियान की कॉन्स्टिट्यूशन की बुराई करने के चलते, इसके लिए एलडीएफ सरकार को क्रिटिसाइज किया जा रहा है। कहा जा रहा है कि सजी चेरियान के अगेंस्ट कुछ करना था तो जुडिशरी में जाओ, सीधे सीधे मिनिस्टर की कुर्सी से हटाना सही नहीं था। फिर आगे बात करते हैं crisis and an opportunity. O Panneerselvam और एडापड्डी के पलानीस्वामी के बीच की लड़ाई। देखिए ए आई ए डी एम के के अंदर डुअल लीडरशिप आ रही है। अब इस डुअल लीडरशिप में दो लोग ताकत शेयर करके बैठे हैं, एक पनीर सेल्वम, एक पलानीस्वामी। पलानीस्वामी कहते हैं कि पनीर सेल्वम को जरूरत से ज्यादा ताकत मिली हुई है, इतना ही इनकी वैल्यू नहीं है। पनीर सेल्वम बोलते हैं कि भाई मैं भी, मेरी भी पॉलिटिकल पार्टी, मैं भी ताकत एक्सरसाइज करूंगा। बीच में तो एक लड़ाई भी हुई थी कि भाई कौन रिप्रेजेंट करेगा चीफ मिनिस्टर की कुर्सी पे ए आई ए डी एम के को, पनीर सेल्वम या पलानीस्वामी। तो अब इस कंटेक्स्ट में पलानीस्वामी यहां पे जीतते नजर आ रहे हैं। 11 जुलाई को चेन्नई के पास वानागरम में एक जनरल पार्टी काउंसिल की मीटिंग होने वाली थी ए आई ए डी एम की, और इस जनरल काउंसिल की मीटिंग में जो जनरल सेक्रेटरी है इसको कौन, किसको चुना जाता? आपका पलानीस्वामी को। तो ओवरऑल पनीर सेल्वम के जो सपोर्टर्स थे वो नाराज हो गए और पनीर सेल्वम और पलानीस्वामी के सपोर्टर्स में घुसंड चलने लगे, लड़ाई हो गई भाई, लिटरली लड़ाई हो गई। दोनों लीडर्स के जो सपोर्टर्स थे वो आपस में लड़ने लगे। कहां पे? ए आई ए डी एम के जो पार्टी हेडक्वार्टर्स है रोयापोता, उसके पास, चेन्नई सिटी के हार्ट में। मतलब एक पॉलिटिकल पार्टी के अंदर दो फैक्शंस, और ये दो फैक्शंस ओपनली एक दूसरे के साथ लड़ते नजर आ रहे हैं। और ये लड़ाई आज की नहीं है, सितंबर 2017 से लड़ाई देखने को नजर आ रही है। देखिए ओवरऑल जयललिता जी की मृत्यु के बाद कहीं ना कहीं जो इंटरनल ऑर्गेनाइजेशन है ए आई ए डी एम के का, ये हिल गया। जयललिता जी एक मास लीडर थी, ओवरऑल लोग उनको बहुत पसंद करते थे। डीएमके सॉरी ए आई ए डी एम के का एक प्रॉपर फेस था। उनके जाने के बाद से कहीं ना कहीं ए आई ए डी एम के के अंदर कुछ इंटरनल प्रॉब्लम्स आई हैं। पहली बात तो जो इंटरनल जनरल सेक्रेटरी थी वीके शशिकला, वो एआईएडीएमके के मैकेनिज्म के ऊपर कंट्रोल करने की कोशिश कर रही थी। तो शुरुआत में ही पलाना स्वामी और पनीर सेल्वम की बन नहीं रही थी, लेकिन इन दोनों ने एक दूसरे के साथ बॉन्ड बना के रखा। क्यों? क्योंकि वीके शशिकला का यहाँ पे जो वो कह रहा कंट्रोल था उसको रोकना था। प्लस उस समय पे एआईएडीएमके का बीजेपी के साथ गठबंधन था, तो बीजेपी की लीडरशिप ने एआईएडीएमके के ऊपर प्रेशर डाला कि यार तुम दोनों अगर आपस में लड़ोगे तो तुम्हारी पार्टी कमजोर हो जाएगी और डीएमके जीत जाएगी। अब डीएमके यहाँ पे वैसे ही जीत चुकी है तमिलनाडु के अंदर, और एआईएडीएमके पॉलिटिकल पार्टी का यह मानना है कि भाई जरूरत से ज्यादा एक पॉलिटिकल पार्टी के अंदर दो लोग लीडर बनेंगे तो वो पॉलिटिकल पार्टी कभी भी डीएमके को एक क्रेडिबल अपोजिशन दे नहीं पाएगी। लेकिन एक सवाल यह भी उठता है कि पनीर सेल्वम और पलानीस्वामी आपस में लड़ेंगे तो एआईएडीएमके अंदर से कमजोर पड़ेगा, हो सकता है दो अलग अलग पॉलिटिकल पार्टी में टूट जाए। तो अगर एआईएडीएमके दो फैक्शंस में टूटता है तो भी तो डीएमके को फायदा ही होगा, कौन सा नुकसान होगा। तो अब यहाँ पे ऑलमोस्ट आप देखो तो एआईएडीएमके पार्टी के कंट्रोल में आ रहे हैं पलानीस्वामी और पनीर सेल्वम की यहाँ पे जो इंपॉर्टेंस है वो कम हो रही है। तो या तो पनीर सेल्वम यहाँ पे एक्सेप्ट करें कि वो पलानीस्वामी के इंफीरियर हैं, उनके हिसाब से काम करें, या फिर वो अपनी अलग पॉलिटिकल पार्टी बना लें। अब पनीर सेल्वम की अभी ज्यादा इंपॉर्टेंस है, वो अपनी प्रेजेंट इंपॉर्टेंस को कम करेंगे, इस बात को लेकर डाउट है। अलग पॉलिटिकल पार्टी बनाते हैं तो एआईएडीएमके का जो मैकेनिज्म है, जो इंटरनल ऑर्गेनाइजेशन है, वो कमजोर पड़ेगा। ओवरऑल पार्टी के अंदर से रह के पलानीस्वामी के अगेंस्ट अगर वो प्लानिंग प्लॉटिंग करते हैं तो पार्टी अंदर से कमजोर होगी। और इन दोनों ही केसेस में एआईएडीएमके एक क्रेडिबल अपोजिशन नहीं बना पाएगी किसके अगेंस्ट, डीएमके के अगेंस्ट। तो ये प्रॉब्लम चल रही है इस समय पे तमिलनाडु की पॉलिटिक्स में। फिर भाई ट्विटर को लेके यहाँ पे न्यूज है। ट्विटर में कुछ आईटी रूल्स के चेंजेस को लेके एक रिसेंट हुआ। हुआ क्या है कि भाई ये जो ट्विटर है ना वो भारत सरकार के अगेंस्ट चली गई कर्नाटका हाई कोर्ट, और ट्विटर ने बोला कि भारत सरकार की तरफ से जो ब्लॉकिंग ऑर्डर्स आए हैं ना ट्विटर के अगेंस्ट, ये ब्लॉकिंग ऑर्डर सही नहीं है। 2 फरवरी 2021 से 28 फरवरी 2022 के बीच में सरकार ने ट्विटर को 1474 अकाउंट्स को ब्लॉक करने के और 175 ट्वीट्स को डिलीट करने के ऑर्डर्स दिए थे। ट्विटर ने इन ऑर्डर को माना नहीं। अब ट्विटर क्या कर रही है कि इन ऑर्डर को इंप्लीमेंट करने के बजाय कर्नाटका हाईकोर्ट में चली गई और जाके बोल रही है कि भाई ये जो प्रेजेंट सरकार है ये कुछ ऐसे यूआरएल्स हमें हटाने को बोल रही है जो या तो जर्नलिस्टिक नेचर के हैं या पॉलिटिकल नेचर के हैं, जैसे फार्म लॉस के एजिटेशन में जो ट्वीट्स हुए थे। तो ओवरऑल वो ट्वीट्स जो कि एंटी सरकार है बट एक्चुअली में गलत नहीं है, उनको हटाने के लिए सरकार बोल रही है और इनको हटाने के लिए आईटी रूल्स के प्रोसीजर का भी फॉलो नहीं कर रही सरकार। आईटी रूल्स के प्रोसीजर के अंदर जो भी एक पर्टिकुलर ट्वीट का ऑथर है उसका कंटेंट हटाने से पहले उससे डिस्कशन होगा, बट ये डिस्कशन यहाँ पे नहीं कर रही है सरकार, इसलिए हम सरकार की बात नहीं मान सकते, इसलिए हम सरकार के अगेंस्ट कर्नाटका हाईकोर्ट में केस फाइल कर रहे हैं। और बहुत सारे लोग जो कि बीजेपी सरकार के विरोधी हैं वो ट्विटर के इस पर्टिकुलर स्टैंड में उनका सपोर्ट भी ले रहे हैं।
अब यहाँ पे आईटी जो एक्ट है ना, आईटी एक्ट 2000 का, देखिए आईटी एक्ट 2000 तब लाया गया था जब डिजिटल रेवोल्यूशन इंडिया में उतनी तेजी से बढ़ा नहीं था। इसके दो सेक्शंस थे, एक था सेक्शन 66 ए, एक था सेक्शन 69 ए। सेक्शन 66 ए को श्रेया सिंघल केस जजमेंट 2015 में सुप्रीम कोर्ट ने अनकॉन्स्टिट्यूशनल बोल दिया। Section 66 A of the IT act 2000 में क्या था कि भाई देखिए, अगर कोई इंडिविजुअल ऑनलाइन आके कोई पर्टिकुलर कमेंट, जैसे आप फेसबुक में कोई कमेंट कर देते हो, ट्विटर में कोई ट्वीट कर देते हो, ट्विटर की ट्वीट के कमेंट बॉक्स में कुछ लिख देते हो और वहाँ पे कुछ ऑफेंसिव लिख देते हो, तो उसके लिए आपको क्रिमिनली प्रोसिक्यूट किया जा सकता है सरकार के द्वारा। सुप्रीम कोर्ट ने बोला ये नहीं चल पाएगा, किसी की ट्वीट या किसी की मैसेज या किसी की सोशल मीडिया कमेंट या पोस्ट के चलते आप उसके खिलाफ क्रिमिनल एक्शन लो, ये नहीं हो पाएगा। लेकिन at the same point of time section 69 A जो कि सरकार को एम्पावर करता था कि ऐसा ऑनलाइन कंटेंट जो कि देश की सोवरेनिटी को अफेक्ट कर सकता है, इंटीग्रिटी को अफेक्ट कर सकता है, सिक्योरिटी को अफेक्ट कर सकता है, फ्रेंडली रिलेशंस को अफेक्ट कर सकता है, इसको ब्लॉक कर सकती है सरकार। तो श्रेया सिंघल judgement 2015, Shreya Singhal versus Union of India 2015 में सुप्रीम कोर्ट ने आईटी एक्ट के सेक्शन 66 ए को अनकॉन्स्टिट्यूशनल बोल दिया और सेक्शन 69 ए को कॉन्स्टिट्यूशनल बोल दिया। ध्यान रखिएगा, 66 ए अनकॉन्स्टिट्यूशनल हुआ था, 69 ए कॉन्स्टिट्यूशनल बोला गया था। 69 ए के अंदर सरकार sovereignty integrity of the country को बचाने के लिए, friendly relation with foreign state, security of the state, public order को बचाने के लिए ओवरऑल कंटेंट ब्लॉक कर सकती है। लेकिन कोई इंडिविजुअल आदमी अपना कोई कंटेंट पोस्ट कर रहा है ऑनलाइन, उसके लिए उसको प्रोसिक्यूट किया जाए, ये नहीं होगा। तो ये श्रेया सिंघल जजमेंट था। अब सेक्शन 69 ए के प्रोविजंस को सरकार अपना अपोजिशन दबाने के लिए आईटी रूल्स यहाँ लेके आई और इस आईटी रूल से गलत तरीके से कंटेंट को डिलीट करवाने की कोशिश कर रही है ट्विटर से, ऐसा यहाँ पे ट्विटर का बोलना है। और इसलिए ट्विटर ने कर्नाटका हाईकोर्ट में यहाँ पे सरकार के अगेंस्ट केस फाइल कर दिया। अब कर्नाटका हाईकोर्ट यहाँ पे जो भी जजमेंट लेगा उसके अगेंस्ट जो रेलेवेंट पार्टी है वो सुप्रीम कोर्ट में जाएगी। ये मैटर अब देखिए लंबा चलने वाला। लेट्स सी जो ट्विटर वर्सेस सरकार वाली कंट्रोवर्सी है ये कहाँ जाके खत्म होती है। Thank you for watching friends. आज के एडिटोरियल में इतना ही था। करंट अफेयर्स एडिटोरियल होलिस्टिक मैंने आपको बता दिया। आई होप आपको मजा आया हो लेक्चर में, ज्यादा कुछ सीखने को मिला हो। अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर देना। आई होप आपको लेक्चर सुनने में अच्छा लगता हो दोस्तों। ओवरऑल इन लेक्चर्स को ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर करें, इनकी विजिबिलिटी बढ़ेगी तो मुझे भी थोड़ा यहाँ पे आप कह लो एक पुश मिलेगा और ऐसी क्वालिटी वीडियोस बनाने के लिए। Have a great day friends, good bye, ध्यान रखिए अपना।